परम्पिता परपाल केंदे हुंदेशी के के फगवान दा पौना मुश्कल नहीं अनसान दा बढ़ना मुश्कल है यह बड़ी एक सोच विचारदी गल है यह सी सारे कमागे के यह सी अनसान है साड़ेज की फरक है लेकन महात्मा दा तजर्बा है वो सानु दस्दे है करतूत पसु की मान से जात लोक विचारां करें दिन रात गुरु अर्जिन देव जी महारादी केंदे के सानु खुदी अपने जीवन दी पड़ताल करनी चाहिए है कि यह सी पसुआ जैसे ही कर्म कर दें है यह उपर भी कोई अच्छा कर दें है बड़े ठंडे दलता मसला है पसुआ पंची संदे है और बीमारी दोख सुख उन्ना नुवी पठावना पेंदा है मौत पदैश उन्ना दिवी हुंदी है ओवी पोग दे हन रैन वास्ते अपनी जरूर मतावक ओवी आलना की कोरना बनोंदे हन अगर असी वी एही कुछ कर दे हैं सौन खान पीन दे विच्छ पोगन दे विच्छ कहरवार प्राउन दे विच्छ वक्त खोजने हैं तो असी केड़ा को जान वरां तुम पसमा तो कुछ अच्छा कर्म कर रहे हैं इस वास्ते महात्मा से नुद दस्ते हैं सब तो पहला असी अनसान बढ़ना है अनसान असी उद्मी बढ़ सकते हैं जदो अपनी आत्मा तो अस्तूल सुक्षम कार्म तिन्ने पढ़ दे लाके दसने द्वार विच्छ पौंच जानने हैं जित्थे के और्त मरदा कोई पढ़ दे लाल इंदी है इसनु पता लगदा है कि मेरा कोई परमात्मा है उद्थे जाके अनसान बढ़ दा है धले धले मनता राज है अच्छ अस्तूल इंद्रियां सानु बंदर दी तरह नचार नहां हन अर व्यक्तिनु परेशान कर नहां हन ज्यादा से सुक्षम देश उथे भी चैन नी उसे अत्यास पढ़के देखो प्राण पढ़के देख लो सुक्षम देश दा राजा इंदर उसने भी काम हवश नों पूरी कर्णवास से गोत्म रिखी दे करे आके उस दे करवाली दा सत पंकीता उथे भी हीरखा है चगड़ा है इससे तरह अगर असी कार्ण दुनियां दे विचे जनने हैं उथे कार्ण मन है कार्ण इंद्रियां हन जब तक असी इदू उपर नहीं जान देगे उन्हाचिक रसी अनसान नहीं कहला सकदे गुरू गोगिंसी ने कहा सी पूरा अनसान उही है जो अंदर अपने आपनी जोज़दे विचे मला देवे जो सचखंड को उठ रही है वो दे विचे जज़व कर देवे इस वास्ते जब असी अनसान बनने हैं वो दे वास्ते जगा बनने हैं वो प्रमात्मा साड़ी तलाश विच खिरदा हुंदा है वो भी जगा पाड़दा है कोई अनसान मिले जित्थे मैं बैठ जामा राजा पीपा गगन औरदा हमेशा ही आवदे महल अंदर मंदर बनाके पूझा कर दा हुंदा सीगा लेकन ज़द मालक डियाल हुंदा है किसे संथ सत्गुरूदा मलाब होना हुंदा है आतमा सुतिन जगोना हुंदा है ओदों आत्मा ही अवाजां देने लग जान्दी है अंदर अन्पभ होने शुरू हो जान्दी है कई वी अवाजा और लग जान्दी है कि जिम्हें कुछ पूठी उपरों आवाज लगा रहे है वो रोज देवीदी पूजा करदा हुंदा सी करविच मंदर सी लेकर आवाज अंदी सी के पीपा गुरू टून पूरा नहीं तक काड़ खल नकाड़ देवेगा बड़ा प्रेशान सी उन्हें अपने मंत्रियां वजीरा नों पुछिया कि इस किसम दी आवाज हर रोजी अंदी है पूरा गुरू जो मैनों पूरा नाम दे सके परमात्मा ना जोड सके वो कहने लगे कि किबीर से ता संसार छड़ गे है एस विले रवी दास महात्मा कांसी दे अंदर है वो शब्द नाम दा पे दिन्दा है पर वो कहने लगे कि उच्च मार जाती दा है हुण राजा आला पातर सी सच्चा सुच्चा सी गा लेकन मन हमेशा ही तोखा दुन्दा है ख्याल आया एक शत्री राजपूत राजे ने चमार नुचा के गुरू तार्न कर लिया है खैर गंगादा प्रव लगया सी राजे ने सोचया कि ऐस नेरी मौके तो फैदा उठोना चाहिदा है पवलक जड़ी है परजा है सब उद्र गई हुई है मैं होन जाना है महात्मानु कहना है के मैंनों रस्ता दे देंगे जो को यो ग्यान करऊंदे एक रादेंगे पीपा रवीदास दे कारंदर गया अगे रवीदास दी किंड़ दे नाल उन्ना विच पानी पारे सी गे जड़ा के राजे नुँ देखके जल जिख्याल आया दिया आई के ए राजा होके मेरे करे आया है दुन्यावी तोर ते मैं गरीव हां ए नुँ कुछ ना कुछ देमा ए राजा किया खुगा वे संतां कोड़े की हुंदा है संत की दिन्दे है उन ए संतां दी मर्जी हुंदी है उन आदी द्या हुंदी है जे में वी चौन ओमी वो कर सकते है गुरु नानिक ने क्या सौंपे जिस पंडार फेर पोच्छ न लीती हैं के इंदे जी नुँ पंडार सौंप दन्दा है जीमेक भी मर्जी अउदी दात जीहां नुदे देवन लेखा नहीं पुश्दा क्य तुप पापियां आम जटायां या किनु नहीं दे Nejणा शीगा इस वास्ते आप प्यार दे नाड उन्हों केंड लगे हच्छा भी राजा बोककार जल्चे ख्याल आया कि इसनों अमर्त मैं खला देमा संता दे द्रिश्टी दे विच्छ अमर्त हुंदा है किसे आदमी ने महाराज सावन सिंग दे आके पैरा विच्छ मत्था टेकिया उठे जाए ना महाराज जी कैन लगे देख वी सज्ञा ठलेता जमीन हुंदी है जो कुछ हुंदा है साववी अख विच हुंदा है तो उपर चाख जो कुछ लेना है नानक नदरी नदर निहाल अख ही अख नू दे सकती है लेकन व अख बनोनी पैंदी है मैं एक पजन अखां द मुलवी नी पैंदागा एक मोतीना तुल्दी है एक अख दियां अनेका सखियां हुंदी हैं एक अख दे अनेका दुश्मन हुंदे हैं और एक अख दे विच्चों अमर्त वरस्दा है एक दे विच्चों यह डिग दी है अख बनोनी पैंदी है इस वासु दे विच क्या है कई मारे मरगे अखियां दे कई तारे तर्गे अखियां दे तो रवीदास ने उस पाणी दे लिश्टी पाके उसनों अम्रत बना देता लेकन मन हमेशे तोखा देंदा है राजे ने सोचया महात्मा दा रोब देखके उने बुकता इस तरह कर देते घुलियां कोड़ता दा बहां दा कोड़ता सीगा सोचया मैं तो चमार बन जेओंगा अगरे इस दे हत्ता पाणी पीलिया वो थले दे पानी वगा दता मुदे वेचे पानी ना जान दता घरे आया सोचदा है अज दा बड़ी गल्ती कीती सी चमार बन जाना सीगा तोबी नू गुलाया कारदे अंदर केंदा देख भई खड़े काटदे अंदर इनू तोखे लिवना है मता चल दे पाणी दे वेचे तोदे ने जो ये पाणी पीन किते सारे चमार ना बन जान वो तोबी पठी त्यार करन लग पया जो लड़की सीगी ओना दी छोटी सी न वालक सी आप ता तोबी लोग अगरो दाग चूस दे हन तो थुक थले सड़ दे है वो बच्ची नू पता नहीं सी वो थुक अंदर न गवन लग पी वो ता हुण अमर्त सीगा वो दाग का दे सं वो ता अमर्त प्या होया सीगा जेमें जेमें लड़की दे अंदर वो अमर्त गया पढ़दे खुलने शुरू होगे लड़की ग्यान त्यार दियां गल्ला करन लगती पता लगया के तोबियां दे करे लड़की एक महात्मा है उन राजे नू बड़ा शौक सी उदे भी कन्ना देवेचे किसे ने पिंग पाई ख्याल आया के भूण चलिए प्याइद की मन दे कहें ना लगांगे आखर जद रात नू तोबियां दे करे गया उन लड़की देखके राजे नू उठ खड़ी क्योंकि यवर्यां नू ही लाल दी कदर हुंदी है कमार की पर्ख सकते है जिना ने गदे दे गड़ रिच पादेना है संता दे कदर उनना नहीं हुंदी है के जिड़ अंदर जान दे अंदर जाके जुड़ते है अंदर उनना दे पिजीशन देख दे है वाकि दुनिया नू की पता हुंदा है इस वास्ते लड़की ने सोचया कि जो कुछ मिलिया इना दे पुड़ते दे विच्चुई मिलिया इना तो ही मिलिया है उठके खड़ी होई निम्शिकार करने लगे उकेंड लगया देख बेटी मैं राजा बनके तेरे पास नहीं आया मैं तेके पिखारी बनके आया हां उकेंड लगे कि मैं राजा समझगे तो अनू नहीं उठी मैं ता थ्वाड़ा शुकुराना कर दी हैं कि जो राज जो सचयाई जो होकीकत सी वो थ्वाड़े कुड़ते दे अंदरी सी जद राजे नू पता लगया कि मैंनों इतनी काट पैगी मैं इतना अपना नुकसान कर लिया कित्थे तह मैं इज़े था महात्मा होंदा कित्थे मैं जो पकारी बने हैं आखर राजा सब को शड़ शडाके रविदास दी तर आया पजया कहने लगया महात्मा जी गल्ती को कहने लगे देख देख दी पीपा को दोता मौज सी कैम सी लेकन हुनते नू कमाई करनी पहेगी उन्हाने नाम देता पीपे ने उस वक्त नू या नाम नू रख्या नहीं बलकि उसने जप्या परमगती नू प्रापत होया गुरू ब्रंद सह्व देविच आफ दी बाण आप अपनी बाणी चे लिख देए जोग पर मंडे सोई पिंडे जोग भोजय सोग पावाय पीपा परम परम तत है सत गुरू होए लखावाय कैन लगे के बगैर गुरुवा तो ये स्वस्तु नू कोई प्रापत नहीं करा सकता गा और प्रमात्मा दे कारंदर बेशक सी कि इतना भी अच्छा करमकांड क्यू ना कर दे हुए तरह ऑप, इस तरह है जिस तरह झासी छिलके दे नार्ड तियार कर दे हैंं गिरी नू सिट रहे हैं गिरी नू चुक नी रहे नाम गिरी है कर्म कांड जितना भी है बार मुखी वो सारा छिलका है ज्याद से संतांदे दर्वार विच जानने हैं संत महात्मा किसे समाज दी निद्या नहीं कर देगे सार्या समाज नू अपना कर्सम दे है फर कितना ही है कि वो अपने ससंग देंदर रीती रवाज नहीं रख देगे प्रेक्टीकल क्रम दे है एस वास्ते वो कैन लगया पीपा जेड़ा खोजदा है वो पालेंदा है लेकन ए वस्तों सानू संत सद्गुरां तो ही मिल दी है सो आप दे अगे पल्टू सेथा शब्द रख्या जंगा है गौर्णा सुनो मैंनू कई दिन होगे थ्वानू समझाओं देयानू के प्रमात्मा दे दरबार अंदर पक्ती प्यारी है पक्तानू ही इजित प्रमात्मा देंदा है उन्ना वास्ते ही गुवा खोलदा है जिस बड़े गौर्णा सुन वाला शब्द है सुनो मेरा जी तजा सकले पक्तवां दिया तासी सुते पाजी चाप तप ने में चार करें वो के राख कुई आईच्वरी के बेख कुई साथ रिशिर्मुनी रोए किया जो दिशतर जागर बठूरा तकल सुमाजा मर्दा सब का मान सुभचविमें तंचन बाज्या मर्दा सुभचविमें तंची जात को यान कोई करें हुं कार साहिब के दर्बार मी इवल पगतं पियार साहिब के दर्बार मी इवल पगतं पियार साहिब के दर्बार मी इवल पगतं पियार मैं दस्दा हुने कि संत महात्मा सुनिया सुनाया गला नहीं दस्दें देगे वो अखी देखी गल बयान कर देगे है हमेशे यह उपें देगे है देखो भी सजड़ो सच्चे दे मूँ विच गुड है चूठे दे मूँ विच स्वाह हं दी है वो कदे भी सुनुई सनाय गल ना करनगे जो अखी देखी है खुद प्रेटीकल जिंदगी विच कीता है वो ओह ही बयान करेगा उन चूठ बोलन दी की लोड है इस वास्ते पल्टू से आप दी जिंदगी दा तजर्वा दस्दे है सम हात्मा ने अपो अपनी जिंदगी दी अंदर बड़े तजर्वे कीते हैं दे है गुरू अर्जन देव जी माराज केंदे है पाठ पड़ेओ अर बेद वचारेओ नेवल पो यंगम सदे पांच जन्नास संग न शुटके अधक एंबुद बदे प्यारे इन बेद मिलन न जाईं मैं किये कर्म अनेका मोन रहो, करपाती रहो, नगन फिर्यो बन माही, तर्ट तेर्थ, सबतर्थी परम्यों दुगदा शुटकाय नाही आप कैन लगे कि इसी हर किसंदा कर्म कीता पाठाँ दा वचार कीता, बेदाँ दा वचार कीता, योग्याणे सारे कर्म कीते सादू बनके करनू शड़के वस्तिनू शड़के जंगलां दे अंदर भी गए कर पाते क्या हाथते फुलका लेना खड़े खड़े ने खाके गे चल पढ़ेना येस वास्तियसी मोनी भी रहे और बहुत सारा दान भी देता एच्छो तक सोने देविच मण के इसरी भी दान की पहाड सोनेदा बनाखे इना कर्म करन दे दिलंदर हंकार आया या मैं इतना दान की था है इतना पुन्न की था है माराज सावन केंदे हुंदेशी के देखो भई ए लोकन कस्णा भी मैं आ कुछ कर दा हैं यह इस तरह है कि जिस तरह अच्छा प्लाब ना लिए और उस तो बाद उस देव पर स्वादा तुड़ा दे लिए गुरु नानक देव जी माराज केंदे है पीर्थ वर्थ अर दान कर मन में तरे गमान नानक ने फल जाता है यूं कुंचर अशनान महात्मा ने कसरनी शड़ी उन्दी खोई दी मारा सावन सिंग आवदी हीश्री खुद संगत दे अंदर दह दे के बाईस साल खोजिया जद बाबाजी दे चरना विच गए फिर पता लगया कि परमारत की चीज है परमात्मा नों किस तरह मिलना है मैं अपनी जिन्दगी दा बहुत सारा हिसा कर्मकांड दे अंदर लाया है कि यार नाड इजित नाड शर्दा नाड इने के पखांड समझ के लाया है वद तो वद बड़ा कश्ट परया समा सी जद में तुनिया तपाज्या हलांके गौवर्मेंट दी तरफ़ सानू ठंडे थारैंड दी अजादस सी छुटी सी क्योंके कश्मीर दी अंदर सानू लड़ाईडा मौका मिलिया साड़ी हिंदोस्तान दी जित होई गौवर्मेंट ने एक या कि तुसी शिमले या पहाड़िया डगशे ही दे उते जाके आप दिया शुटिया मनाओ लेकर शौक शौक ही हुंदा है प्यार प्यार ही हुंदा है उत्थे ठंड नहीं कटी बड़ी गर्मी दे देन ख्वानू पता ही है के साड़े पंजाब दे अंदर मैई और जून दे महिने वत तोवाद अपने हन और तुम्नियां दा ये हुंद होकाइल आता है का र안 आंक्षा करता हुंदा आपना जनुक्ती दे जाप कैसि पनुक्ता नहीं चार के मातना आम हरा रहा याश्री माम मैं दे द होड़ी है प्रेम प्यार देनाल बैठ जानता है एक चाली दिन तपाण्या जानियां हन। जद मैं इस सारा कुछ करके बाबा विशन दास दे पास गया। उक्यें लगे देख वही। अग्यां ता पहला ही पंज थ्वाड़े अंदर जगर पढ़रियां हन। काम दी अग है। बंदे नूँ पागल करदन दी है जद ए अग पढ़गदी है। पोले खड़ा बंदा नहीं दिश्दागा। हमेशा सब नूँ पता है कि काम बेज तीरा कारण बढ़दा है। प्रोध जड़ा है ये भी बड़ा जवर दस्त हुंदा है तद काल दा पागलपन हुंदा है। पंदे दी होश गुम हो जांदी है। उन पता ही नहीं कि मैं की बोलना है। और की करना है प्रोध विच बंदा भूंदा जड़ा दबाओ है वज जन्दा है। उन ये नहीं पता कि मैं केड़ी गल इनु कह रहे हैं केड़ी नहीं कह रहे है। कि ये अगनी इससे तरह लोब है अनसान अपने हक नूँ शड़के प्राया हक खांदा है। वोदी हवशिजड ये पूरी नहीं हुंती। वह में सारी दुनिया दा सोना चांदी उदे करे आजावे। फिर भी होर मंगन रहा होएगा। ये ही हालत हंकार दी है। हंकार केड़ा कहनदा है बंदेनू। के वई हुन तु शांत होजा। ये होर बाद जन्दा है। पता लगया मेरा कैन दा पाव इतन है कि संत्म हात्मा ने आपनी जिंद्री तजर्वे तो गुजारी हुंदी है। उन्हाने तजर्वा कीता हुंदा है। ये एना कर्मकार्दी कितनी के वैल्यू है। मैं सिखांदे कर्विच पैदा होया। जो साड़ा सिखांदा रीतीर वाज है। तो मैं सारा कुछ कीता। मेरे माता पिता वद तो वद शिरदालू संद। और दानपन कर दे संद। बहुत अच्छे संद। इससे तरह मैं आर्मी दे अंदर भी मेरा एक छोटा जा गुर्दवारा बनाया हंगा सीगा। जड़ा मैं हमेशा चोलेच पिछले पास से उन्हों रखदा सीगा। गुटकाओ देविच रखदा तो उपत खवंदा सें। सब कुशी करदा सें। मेरा कहन दा पाव इतने ही है कि कितना प्यार से कर्मकार्ण देविच। कितनी इज्यस सी। लेकन एक कर्मकार्ण करंदे नाल मन शांतिन आई। राजे पीपे दी जो कहानी सणाई सी। ये मेरी अपनी ही कहानी है। जिमें ओ अपने कर्वेच मंदर बना के पूजा करदा सी। जात तक तौनों ने जाके रवी दास दे चरना ते ना चुका देती। उदा कुछ ना बनेया। ये ही हालत मेरी सी। बाबा विशन दास खोल जा तुनिया तपाके गया। उन्हाने कहा। देल नों बड़ी चोट लगी। प्यार जा गया। जो उन्हाने कहा। शबदा पेदता, दोशबदा पेदता, मैं दस्दा हना कि पहले पहले जीडे मंडल हन। पहले पहले संत बादे जो अबयास है ये बड़े कठन हुंदे है। मगरों रस्ता चल पेंदा है, कोई एतनी मुश्कल नहीं हुंदेगे, बंदे नों हिम्मत हो जंदी है कि मैं उपर जाओंगा। कुछ रस भी मिरदा है, मन भी इनिया चलाकियां नहीं मारदागा। काफी मेनत, मिशकत, प्यार नाड़व उठाई। थारा साल मैं दस्दा होना है कि दुनिया चो ख्याल कड़के बैठे रहे, एक प्यार सी, महबस सी और उस द्यालू करपाल नो द्या उठी, जो उस संगदे अंदर कहिंदा होना सी, कि प्रमात्मा पगवान अंसान दी पाल वेच है, तो उह ही जानदा सी कि मेरी याद वेच कौन बैठा है। बगैर बलायां यह चलया गया, उन्हें इस गरीव आत्मा ते इस तरह द्या कीती, जिमें रवी दास ने राजे पीपे ते द्या कीती, या तोभिया दी लड़की दे द्या कीती। यह स्वास्थे आप पल्टू सा सानुदस्दे है, कि परमात्मा दे दरवार वेच अगर कोई चीज दी कदर है, वो पगती है, और किसे कर्मकांड दीनी, मैं दहदा होना है, पगती परमात्मा दी अमोलक तन है, यह बजारां चो नहीं मिल दीगी, तेदा असी बजारां द बैठ के बंज नहीं कर सकतेगे, खेता चे उगाह नहीं सकतेगे, किसे हकूमत ना इसनों सी प्रापत नहीं कर सकतेगे, कोई तोखे ना प्रापत नहीं कर सकतेगे, काम प्रोध लो मो हंकार्दी ये नासक है सच्चा सुख सची इज्जदी ये दाता हुंदी है मन शांती देनवाली हुंदी है लेकन इस पग्ति दे तन्नों सी अपने आप राप्त नहीं कर सकतेगे जिनना चिकर असी संत सत्गुरां कुले जाके उनना दे कहे मताबक अपना जीवन नी टार देगे एस वास्ते संत अपने आपने आपनों प्रमात्मा ता नहीं कहिंदेगे और उप्रमात्मा दे बच्चे प्रमात्मा दे प्यारे जिरूर बन जन्दे है प्रमात्मा तो वद के हुंदे है क्यों वद के हुंदे है नाम देव जी कहिंदा है मेरी बद्दी नो पगद शडा सकता है पगदी बद्दी मैं शडा नहीं सकता गा अगर मैंनू पगवान कहि तो मैं यह नहीं पुश्च सकदागा कि मैंनु क्यों बद्दा है आप कहोंगे किस तरह परमात्मा तो बड़े बन जांदे है नहीं ऐसी गल नहीं हुंदी बड़े नहीं हुंदेगे प्यारा पुत्त बाप तो जो चाहे करा सकदा है लेकन बेटा ओही हो सकदा है जो बाप दे हमेशा ही भुकमणू हदीश समझे कलाम अलाही समझे जो दे मुँचो निकले वामे वोसदे विचे दुख खावे सोख खावे कुछ वी आवे ओ पिता दा हुकम मनावेगा तो पिता ओदा हक देना ही सीगा लेकन अपना हक उस प्रमातमान पालियां हुदियां हन् उन्हादे प्यार दे वस आजन्दा है उन्हादर हमकार नहीं हन्दा जद गुरु नानक देव जी माराज मलतान दे अंदर गए मलतान वोस वक्त देविच पीरां फकीरां दा श्याय मशूर सी बड़े-बड़े करनी वाले करामाति य महाराज गए तो उत्थे दा जिड़ा पड़ा पीर सी और उसने दुद्ध परके पेज देता कॉला जब परके पेजया उसने मकसद एसी गा कि तुम्हें थे की लेणाया है असी पूरे हैं उसने पेजया कि इसनों पता लगे भी असी पूरे हैं पूरा कहना भी विच्चों बदभू हुंदी है गुरु नानक देव जी माराय ने चे मेली दा फुल ओ दुद्धे विच पादेता कैन दा पाव भाई देख सजना दो तो दा की नुक्सान है उते फुल त्रया फिर्दा है को कहने भी यसी तो अड़ा कोई नुक्सान नहीं कर देगे तो तुस्य कूर हुआ हैं वासी तरे हूए हैं एस संता दे अनदर निम्रता हुंदी है अगर तुआतो होर नहीं कुछुंदा अंधा तो उसी आप दे लिए गे निमे एस वास्ते जाद से नीने होके जानने है वो परमात्मा भुआ खोलता है इस से वास्ते संटा नो माया नहीं गरा सकदीगी बड़े बड़े रिखी मुनी उस माया ने गेर देते है माया कार दी शक्ती नो पेंदे है वो शक्ती किसे ना किसे असाव देनार मुनिया नो गेर दी आई है इस वास्ते आप प्यार देना दस्दे है उस प्रमातमा दे तरवार विच निम्रता प्यारी है पगती प्यारी है इस से तरह आप इस शबदे विच अप्यासक चर्चा कर दे है महापार्द में वकत दी जाद असना पूर दिली दे अंदर कैरों पांडों कोई फैसला नहीं हुंदा से क्योंके हिंदोस्तान दे बड़े अच्छे बादशासंद प्रामा दी फुट्ट बड़े जवर्दस पैच उकी से गी तो क्रिशन उन्हादा फैसला करने वास्ते आया दर्जोदन नो ए हंकार सीगा के मैं राजा है तकडा राजा है उतर एक बड़े छोटे जे इलाखे दा राजा है मैं मिंदोस्तान दा राजा हां क्रिशन पगवान दिलानिया जान दे संड्ड वो दर्जोदन दे करे ना गए उत्य महला विच ना गए वेदर जो वक्ति पाववाड़ा सी जिसनों दासीदा पुत्वी करके ब्यान कर देशन और सी वो उस दे करे चले आ गया लगे बिदरता करे नहीं सी उदे करवाड़ी सी उन आ रही सी देल देवेच बड़ा प्यार उठेया कपड़े बदलने भी पुलवी अजके आई के पगवान साड़े करे आगे वो कहने लगे कपड़े पाए आखर एज दुरुदर देखे आ के पगवान करवेच आया इनन कुछ खान नुदेमा करदे अंदर केला सी वो छिलका सिटी यंदी छिलका क्रिशन दी तरफ करी यंदी है खुद्दा जड़ा उसट दंदी है पगवान क्रिश्च उदे प्या वो छिलका खाके खुश हो रहे संड उन्हों यह नहीं पता लगदा सीगा कि मैं गुद्दा खा रहे हैं यह चिलका खा रहे हैं लेदर बारों आये देखे आ कैन लगे वलिए लोके जड़ी खान वाली चीज सी हो ता तुन सिट रही है और जड़ी सिटन वाली हो खान नू भी कहने लगे के देख जीत तुसीता कैद देशनू वो चुप रहे है शाम होई ओहन प्यार देवच बड़ी मस्त सी गी केला छिलके देने लगते क्रिशन पगवान कहने लगया देख वही जो स्वाद छिलके सी गा ओहन तेरे गुद्देज हेनी गा रात पई साग सबजी बनोन लगे ओदेवची निम्क डालना पो लगी क्रिशन ने बड़ा खुश होगे खादा जाद उना ने खुश होगे खादा जाद बिदर खान लगया उकेन लगया देवची निम्की पाया निगा क्रिशन नो भी केन लगया के महराजी तुसी बताई दे तो पगत नाम द आदेव जी उस वक्त दा वाक्या आपनी बाणी ची लिख देया है कि उकें लगया खीर समान साग मैं खाया गुण गावत रेन बिहानी बिद्रा तैनों नहीं पता सीगा एस ता सब्जी साग दे अंदर स्वाद खीर जैसा सीगा मैं सारी रात पजंदे वेचे जुड़े आ रहे हैं एन्ना नेक ख्याला ना सिमर्न करके बढ़ाया सीगा क्योंकि जैसा खा ये अन वैसा होवे मन जाद दर्जोदन नूँ पता लगया के राती ये वेद्र दे करे सीगा दर्जोदन बड़ा खुश्क होके बोलेया जाद अगले दिन क्रिशन महाराजी मिलनवास से गए तो पाई गुर्दाह जी कहिं देया आया सुनेया वेद्र दे दर्जोदन बोले होए रुखा वेद खुश्क बोलेया जाद तू विद्र दे करे चलेया गया राजयां दे महाले शदके तू गरीबान या चौंपड़ियां जफिरदा रहा की चंगे खाने मिले होण के वो कहने लगया गोविंद पाव पगयत दा पुखा कर जोदना मालक दे प्यार यानू महाले नहीं चंग लग दे उन्हों तो प्यारी चंगा लगदा महाबती चंगी लग दी है कि मुझे सोच सकते हो पल्टू साइब कैन लेके वह उसनों पगती प्यारी सी प्यार प्यारा से महालत याग देते गरीब दे करे चलेया गया कि आहे बुखे दरवार में के रन पढ़त प्यार कि एवल प्गत कि आहरां साहिव प्गती में राजीर रजासक लेपक वांलिया तासी सुतर फाजीर पंपा सुर्दा वाक्या पल्टू से बियान कर दे है उथे बहुत सारे रिखी मुनी अपना सिमर्ण कर्म कांड देविच लगे होए संद। उथे एक गरीबनी शिवरी पीलनी वी सी। वो जवान नहीं ऐसा हुंदा सी। गरीबनु लोग पगती नी कर्म देविच है। उथे गरीबनी नो कोई पानी नी पर दिन्दा सी। ना उस तलाव तो पानी पीए नी दिन्दा सी। जाद राम चंदर जी महराय नो बनवास मिलिया। उन्हान ने उथे जाना सी। रिखिया मुनिया नो बड़ा हंकार सी। कि ऐसी। जपी हैं तपी हैं कोई कंदा सी। मैं 10 साल्दा तप करता हैं कोई कंदा सी 20 साल्दा कर रहे हैं। वो साड़े आश्रम वीची आएगा। पीलनी गरीबनी सी। उथे दिल दे विच बड़ा ख्याल सीगा। कि मता सुनया है कि पगवान गरीबांदा हुंदा है। कि ते गरीबनी दे करे आजावे। मेरे कुड़े कोई ऐसी वस्तु नहीं। कि जड़ी मैं उन्हों खाण दे दूंगा। दे दूंगी। आखर जंगल वेचे चली गई। चाड़ियाना बेर लगे सीगे। तो उन्हें अकठे कर ले। घरे आई, ख्याल आया। पता बेर खटे होन, कड़वे होन। वगवान दा मूँ खराब हो जावे, कड़वा हो जावे, खटा हो जावे। बेरन चकता लमा, देखता लमा। लेकर मस्ती विचे पुलगी के चक्षण नाड बेर जूठा हो जादा है। वो बेर एक एक करके चाके रख दी जादी है। जद रामचंदर जी महराज पंपा सुरुदे अंदर गए, वो सिद्धे शिवरी दे चॉंपड़ी विच गए और वो बेर खा दे। जड़े रिशी मुनी संड कल्टू सहीव केंदे है, सारे हथ मल दे रेगे। अखांच पानी ही आगया। ये किड़ा पुरा होया। और आखर रामचंदर जी ये के उस पानी दा जिकर कीता रखिया मुनिया ने के जी पानी साथा साफ नी रेंदा गड़ा। इस दें दर किरम बड़े पैजन दे है। उना दा हंकार दूर करन दे खातर रामचंदर जी महाराज कहने लगे। वै तुसी बड़े अच्छे तपी हों अभ्यासी हों। तुसी एने विच्छ अपने चर्ण पाओ। महात्मा दे चर्ण अठाड तीरतां तो उपर होंदे है। उम्मे पिवित्र हो जांदी है। जित्ते वो बैठके आपना ससंग लंदे है। नाम जब्दे है। दुसी करो का अपने चर्ण पाओ। सबने चर्ण पाए लेकर पाणी कुछी भी ना सब्रया। आखरुन दा हंकार दूर करन दे खातर उन्हाने अपने वी चर्ण पादते। पाणी फेर भी ठीक ना होया। उखें लगेव जड़ी शिवरी है। पीलिनी उस दे चर्ण पावाके देखो। वानूं पता है गर्जवडी मिठी उन्दी है। उन्हाने किया जी पवालो जाद पीलिनी नू लेंदा उसने आप दे चर्ण पाए पाणी ठीक हो गया। देलेचे खियाल आया के ओ जाद सुबा रिखी मुनी उत्थे जांदे हुंदे सीगे। पीलिनी दे देल अंदर पमेवनूं पाणी नी लेंदे सीगे। इनी निम्रता सी उधना दिल सी कि महात्माता पव्यास कर दे है। बताए ना दे पैरांजी कंडे वजन। उठ्ण तो पहला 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 तड़के रस्ता साफ पर आया गरे। तो पुगवान राम चंदर जी सिर्फ हो दे प्यार दे बज्जे और तीरे बज्जे हो दे पुले गए। खाये शिवरी दे बेर मुवे सम रिखी मुनी रोई। अग्गे जो दिश्टर दी मसाल देके सम्झांदे है। जद महापारत होया, बड़ी कतलोगारत होई। अपने ही लड़के मर गे। और कृष्ण जी महाराज कहने लगे, देख वए। बहुत कतलोगारत होई है। तुसी यग करो, प्रास्चित करो, तादी तो अड़ा ये पाव दिन विर्ती हो सकदी है। उखें लगे सानुकी पता लगेगा के साड़ा जग किस तरह सपूर्ण होया है। उखें लगे तो अड़े अंदर कंटे दी आवाज उनी शुरू हो जाएगी। वो दो तुसी द देख लिएओ के साड़ा जग सपूर्ण हो गया है। उनना दना देवेचे रवाज होंदा सीगा। के रसामेद जग करन वास्ते कोड़ा चट्या जन्दा सीगा। अगर कोई राजा आगो कोड़े नूँ पकड़ लवे ता ओथे जंग होंदा सीगा। अगर ता जिड़ा कोड़ा शिडण वाड़ा है उस केस्त खाजांदा वो जग नी कर सकदा सीगा। अगर तो कोड़े वाड़ा इने छट्या है वो जित जांदा है तो कोड़े दा शिलशला जारी रेंदा सीगा। कंजे थैं टकरा होया। अर्जन दा लड़का बीर्यव मनुएदे विच मार रहा गया। आखर जाद पांडवान ये जग अरंब्या। बहुत लोग कठे होए खाना खादा सारा कुशी कीता लेकन कंठा ना वजया अंदर आवाज ना आई कृषिन पगवान उकेन लगे के माराजी साड़ा जग सपूर्णी होया ऐसा कौन विक्ति है जड़ा रह गया उकेन लगे एथो नेड़े ही है कबीर सेवदा चुताया होया है बाल मीख सादू है नीम जाती दा है अगर वो आजावे पोजन पाल लवे तब ध्वाड़े अंदर आवाज उन्ही शुरू हो जाएगी तो ड़्याग सपूर्ण हो जाएगा निल चे ख्याल आया कि शैत मह महात्मा नों पता नहीं होएगा कि यह थे राज राजयां देकर जग्र है सनेहा पेई दूआ जाएगा तो बंदा पेई देता है महात्मा ना आये ना उना इसीगा खुमोश रहे आखर एक एक करके पंजेपर आ गए तो कहने लगया भी मैं एक शरत तो अड़े जा सकता है अगर सो असमेद जगदा मैंनू तुसी फड़ दे दो तो मैं तोड़े करे जा सकता है तो कहने दे महात्मा जी साठत एक ही पूरा नहीं हुंदा तैनू एक सो एक ता कितो दे देए बड़े उदास होए करे बैठे संद द्रोवती पुछन लगी कि की गला तुसी उदास हो हो कहने लगे कि सारी रिणी शिनी यगदे उते लादती है बड़ा ही समस्या बढ़ी हुई है महात्मा आये तो बगयर कंठानी वाजदा गा हो कहने दाए एक सो एक समेज जगदा मैंनू तुसी फड़ देओ असी उनकित्वों देए हो कहने लगे तुसी चुपर हो मैं हुण जाके ले उनी है इतनी गली है द्रोवती सुबा उठी शनान कीता प्रेम प्यार नाड महात्मा दे जा चरना दे टही हो कहने दे आप उत्री किस तरह आई हो कहने लगे तुसी साड़े जगदे अंदर शाम लगे त्वान मेरी शर्त दा पता ही है मैं 101 असमेद जग मंगदा है तुम दे दे तेर नाल चलवड़दा है वो कहने लगी मैंनू आम मौका मिलिया है महात्मा दी संगत और सोब दे विच जान दा वाड़े वर के महात्मा दो सुनेया है कि तूरे महात्मा दी संगत और एक एक कदम दे उत्ते सौ सौ समे जगदा फड मिलता है तुसी एक कदम दा फड रखलाओ बाकी तुसी महात्मा ने उन्हानू समझावणाई सीगा उन्हाने काननी खुरकया चुप करके उदे नाल तुरपे द्रोपती खाने बणोंद विच बड़ी माहर सी उन्हों रिख जदोने करे आके अच्छे खाने बणाए तो बालमीक देगे रखे मारा सावन से केंदे हुंदे सीगे के महात्मा जद खाना खांदे है अपनी सुर्थ नूं अंदर लाए जांदे है वो खाने दा स्वाद नहीं लें देगे मारा सावन सेंग देर सोईये ने वंता सेंग 10-10 सीगा एक दफावने उन्हान यकां सी खांशी सी अपनी सम्हिदे वीचे ता खंट कलका के देन लगया लेकन खंट दी विजाए नेम्क देदेता पीस्या प्यासीगा जाद पता लगया जाके माफी मंगी माराजी मैं ता बड़ी गल्दी कीती उखने लगये भी सानू ता पता निलगया सो उन्ना ने आवदे खाने मलाले वो देखी जान्दी सी देल देवेचे केरना आई कि अगरे कल्ले कल्ले खाने दा स्वाद लेंदा ते इन पता लगता वी द्रोबती भी कोई चीज है खाने बनोन देवेच माहर है पर छोटी जाती रही इन पताई निगा तुरी खाने किस तरा खाने है कीता किता ताया सारा चलया जंदा है यदा हंकार आजावे उसने खाना ता मूँच पाया लेकन कंठा ना वजया क्रिश्न पग्वान नूँ पुछन लगे माराज जी हुन भी ने ता वाज़दा गा कंठा था हुन दस्व उखेल लगया तुसी द्रोबती नूँ पुछलो ये क्यों नी वजय रिया द्रोबती नूँ पुछया उस सत्वा दी लोग संड आव दी गल्ती खोज लेंदे संड मन लेंदे संड उखेल लगे हां ये मेरी गल्ती है मैं महात्मा दोती अपाउल लायाई है इस वास्ते कंठा नी वजयागा ज़ाद प्राश्यत कीता कंठा वाज गया आप केंदे मर्दा सब का मान सुप्च बिन कंठना वाजा मंडमा दा हंकार टुट गया और उस नीमी जाती वाड़े महात्मा नू लिया के पैर पकड़े और ता जाती वन्हाद जग से पूर्ण होया केंदा पाव इतने हैं पल्टु सहीव दा के उस प्रमात्मा नू प्यार प्यारा है अपनी प्ल्टी प्यारी है निम्रता प्यारी है गुरु रामदास्य महाराज केंदे है बेन संगत कर्म करा अब मानी कड़ पानी चिक्ड़ पावाएगो बगैर महात्मा दी संगत और सोबत्तों पेशा के कितना भी स्रेष्ट कर्म क्यों नहीं करता गुरु रामदास केंदे है इस तरह है जिमें साफ पानी नुपड़ के चिक्ड़ विच पारिया है जी जाफ साफ नेम अजाकर पोखेरा कोई आइच वरी के पेंदूए सब रिशिमनी रोई किया जो देश टर जाख बटोरा सगलं समाजा मर्दा सबका मान सुपच जबने रंदना वाजा पलटू हूंची जात को जम कोई करें हमकार सारब के दर्मार में कीवल फगत प्यार पलटू से उकेंद ए अगर कोई कहें के महाँ उची जाती विच फैयदा हो गया है stored जाती बिच पैना और ही प्रमत्मा मैं लू मिल लेगा जा अगे जाके गए नू सितकार करेगा यह बड़ी उच्छी जाती बेल पैदा हुआ बिया गुल्ले शाह सेजद जाती देविच पैदा होई संद मुस्लमाना दे अंदर सजदा दा खाश आदर होंदा है वो लोग सदकार कर देखन लेकन जेड़ा उसने गुरू पकड़िया जिस तो कलमा लेया वो अराइं सी नैथ शाह गुल्ले शर्म मसूस होया करे जादोंनों सेजद कहन दे सी गे और ताना मार दे सी के वे देख एक सेजद होके अराइंया दी सोबदे वेचे जांदा है अराइंया नू नीवे समझा गया है उकेती वाड़ी करनाले लोग उन्दे है तो गुल्ला कहन लगया आव दे समाजव काड़ानु पैना पाँजयानु वही देखो बन जेडा मैंनू सेजद सद्धेगा उन्नों दोजग देविचे सजा मिलेगी जडा मैंनू अराइं कवेगा ओस उन्नों ब्हस्त देविचे जगा मिलेगी जेता कोई बारों नैतनू देखिए तक कपड़े गालचे है ली रह कि इस वास्ति बुलेशा केंड लगया अमला उपर हो नवेड़े खड़ी रेंड गिया जाता प्रावागे अमल करतूत देखनी है कि किसे ने जात पात नहीं पुछनी गी भक्त नाम दिव भी कहनदा है कि जात पात पूछे ना को हर को पजेसो हर का हो अग्य किसे ने जात नहीं पुछनी गी गुरुरांदास दिमाराइज केंड देया सा जात सा पात है यहे कर्म कमाए जैसे इसी कर्म करते हैं उदे मतावकी साड़िया जाता है जाता देना पए है अगर कोई सोने दा कम करता है उन मिट्टी दा कम कड़े बनाउन दा करदा कमार करने लग पे एक कौंबा मजब जितने हैं साथे पेशे तो ये खत्यार हुंदे हैं लेकन अग्गे जाके ये कोई एक कवे कि इस जाती नूँ परमात्मा जादे प्यार करेगा ये पुल है कि बीर सही खेंदे है दूबों गेरे वापरे बहुत लोग उनकी कान तब कुल किसका लासे जब चकत रहो मसान आप कहने लगे तुसी दमाग चुए कट देओ जद सूर्ज दी कोई जात नी किरंदी की जात हो सकती है जद परमात्मा दी कोई जात नी और ना उन्हें कोई जात बनाई है ना किसी दे लेवल लाकी पेजिया है साड़ी आत्मा दी की जात हो सकती है आत्मा दी ओही जात है जो परमात्मा दी है कि प्रम कर्गें कि अपक्ति करने चैंदे हैं यह अनसानी जामा गुष्टा दी लेखे ला सको दे हैं यह दे विछ बैठगे प्रमात्मा दी पग्विधी करिए प्रमात्मा ने पैयार करिए और अपने जीवन नूह सुखल बनाईये अल्चु उस्टे जात को जन कोई करें हमकार आहिव के दर्वार में देवल परत प्यार